इस मई के महीने आपके पसीने छूट जाते हैं, लेकिन इस बार ठंडक ने लोगों को राहत दी है। और क्या इसकी वजह रही कि मई के मौसम में बारिश रही, तापमान ज़्यादा नहीं बढ़ा और आने वाला महीना कैसे रहेगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौसम वैज्ञानिक कुलदीप श्रीवास्तव जी है। कुलदीप जी, अमूमन मई का महीना वो महीना होता है जहाँ पे तापमान 40-45 डिग्री रहता है, लेकिन इस बार कुछ उल्टा देखने को मिला, बारिश हुई, उतनी गर्मी नहीं हुई, इसकी क्या वजह रही?
देखिए, इसकी मुख्य वजह हमारे पास है कि पांच वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का प्रभाव जो कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया में साथ साथ दिल्ली एनसीआर में प्रभावित किया है, जिसके चलते देखेंगे कि इनिशियली जो टेन डेज थे उसमें दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस थे, चौदह और पंद्रह तारीख को फिर एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आया था और लास्ट के जो दस दिन है बीस तारीख से लेकर के इकतीस मई तक उसमें दो वेस्टर्न, टोटल पांच वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हमारे पास इफेक्ट किए थे। और आमतौर पर देखेंगे कि जो दो से तीन वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ही हमारे पास नॉर्थ वेस्ट इंडिया को इफेक्ट करते हैं। तो जो ये पांच वेस्टर्न डिस्टर्बेंस थे इनके चलते हमारे पास आप देखेंगे लगभग बीस से बाईस दिन तक क्लाउडीनेस रहा है, तेज हवाएं चली हैं जिनकी स्पीड आमतौर पर चालीस से पैंतालीस किलोमीटर पर आवर रही है और साथ में रेनफॉल भी लाइट से मॉडरेट कैटेगरी की दिल्ली एनसीआर में रिपोर्ट की गई। तो इन तीन चार फैक्टरों के चलते हमारे पास जो मई का महीना है दिल्ली एनसीआर के लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहा है और average temperature thirty six point seven degree centigrade report किया गया।
सर, क्या इस बार जो मई के महीने में ये जो देखने को मिला है परिवर्तन, क्या इससे पहले भी कभी देखने को मिला? क्या इतना ठंडा मई का महीना पहले कभी रहा है?
देखिए, ये लगभग छत्तीस सालों बाद ऐसी सिचुएशन बनी है। नाइनटीन एटी सेवन में हमारे पास छत्तीस डिग्री टेम्परेचर गया था और उसके बाद ये 36.7 इस बार गया है, तो छत्तीस सालों बाद इस तरह का वेदर गया हुआ है।
कुलदीप जी, अब चूंकि जून शुरू हो गया है तो जून में क्या माने, कुछ राहत मिलेगी गर्मी या फिर बढ़ेगी?
जैसे हमारे सात दिन का फोरकास्ट है उसके हिसाब से आज हमारे पास बारिश रहेगी, क्लाउडीनेस रहेगा और रात में भी एक हल्की फुल्की रेनफॉल की एक्टिविटी दिल्ली एनसीआर में हो सकती है। साथ में कल भी थोड़ी होने के चांसेस हैं। तो दो दिन हमारे पास निश्चित तौर पर हल्की बारिश और क्लाउडीनेस के चलते कंफर्टेबल रहेगा। दो दिन के बाद चूंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आगे चला जाएगा, उसके बाद जो तापमान में गिरावट आए, तापमान में वृद्धि होनी शुरू हो जाएगी और आप देखेंगे सात आठ तारीख तक लगभग तापमान फिर से अड़तीस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाएगा।
अगर बात करें पहाड़ी इलाकों की, खासतौर पे हिमाचल, जम्मू, वहाँ पे फिलहाल क्या स्थिति है और वहाँ पे क्या फोरकास्ट है?
देखिए, जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस मैदानी इलाकों में प्रभावित कर रहा है वही वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पहाड़ी राज्यों में भी अफेक्ट कर रहा है। तो उसके चलते आज हमारे पास जम्मू कश्मीर में एक्टिविटी चल रही है, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी एक्टिविटी रहेगी। जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के लिए ऑरेंज अलर्ट है, वहाँ पर एक दो जगह पर भारी बारिश भी होने के चांसेस हैं। साथ में अगर बीते दिन की बात करते हैं तो हमारे पास हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी से लेकर काफ़ी भारी बारिश रिपोर्ट की गई है और ठंड लाइटनिंग भी हुई है, कुछ जगहों पर ऊंचाई वाले इलाकों में स्नोफॉल भी रिपोर्ट किया गया है। तो इस वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का प्रभाव पहाड़ी राज्यों में भी आज और कल बना रहेगा। तो इसके चलते लाइट आज भारी बारिश हो सकती है, कल हल्की हल्की से मध्यम बारिश होगी और थोड़ी तेज हवाएं चल सकती हैं।
तो मौसम वैज्ञानिक कुलदीप श्रीवास्तव जी का कहना है कि लगभग 36 साल बाद ऐसा देखने को मिला है कि जब मई के मौसम में गर्मी कम है और इसी के साथ साथ अब जो जून का महीना है उसमें भी एक दो दिन गर्मी से राहत रहेगी। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ दिल्ली से Surya Samachar के लिए विनय सिंह।